जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, बात कर रहे हैं कन्या राशि के साल 2020 प्रेम और वैवाहिक जीवन की। दोस्तों, साल 2020 में आपकी रोमांटिक लाइफ काफ़ी अच्छी रहने वाली है। आपकी राशि से पंचम भाव, जिसे प्रेम का स्थान माना जाता है, उसके स्वामी शनि हैं, जो कि सुख भाव में विराजमान है। वैवाहिक जीवन को सप्तम भाव से देखा जाता है। इस भाव के स्वामी बृहस्पति हैं, जो शनि के साथ ही चौथे भाव में मौजूद हैं। प्रेम के कारक ग्रह शुक्र पंचम भाव में विराजमान है। कुल मिलाकर ग्रहों का संयोग काफ़ी अच्छा बना हुआ है। सुखी प्रेम जीवन की ओर ये इशारा कर रहा है। बृहस्पति के प्रभाव से जो जातक अभी तक किसी के साथ रिलेशनशिप में नहीं है, उन्हें 2020 में एक अच्छा लाइफ पार्टनर मिल सकता है। और जो लोग पहले से ही रिलेशनशिप में हैं, वे अपने भविष्य के बारे में सोच सकते हैं, शादी के बारे में सोच सकते हैं। शुक्र प्रेम के कारक तो हैं ही, साथ ही वे भाग्य स्थान के मालिक होकर पंचम भाव में बैठे हैं, जो आपके लिए काफ़ी शुभ फलदायी रहेंगे। जो जातक अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं, उनके लिए शुक्र सकारात्मक जवाब मिलने के संकेत दे रहे हैं। पंचम भाव के शनि वर्ष की शुरुआत में केंद्र में बैठे हैं, जो कि विवाहित जातकों को संतान संबंधी सुख मिलने की संभावना जता रहे हैं। बृहस्पति भी केंद्र में ही विराजमान हैं, जो कि सप्तम भाव के स्वामी हैं। सुख भाव के बृहस्पति आपको रिलेशनशिप में पार्टनर, लाइफ पार्टनर का सुख और सहयोग मिलने की उम्मीद जता रहे हैं। जो लोग अविवाहित हैं, उनके लिए विशेष रूप से विवाह के योग बनेंगे। आपको इस समय गुरु की कृपा से अच्छा जीवन साथी मिल सकता है। साल की शुरुआती के महीने में शनि पंचम भाव में अपनी ही राशि में रहेंगे, जो कि रोमांटिक लाइफ के लिए काफ़ी अच्छे कहे जा सकते हैं। इसी समय आपकी शनि की ढैया से भी मुक्ति मिलेगी। पिछले कुछ दिनों से रोमांटिक लाइफ में किसी तरह की परेशानी आ रही थी तो उनका समाधान इस समय आप निकाल सकते हैं। मार्च के महीने के अंत में गुरु भी शनि के साथ आ जाएँगे, जो विवाहित जातकों के लिए संतान संबंधी योग बनाएँगे। मई तक का समय आपके लिए काफ़ी अच्छा और असरदार रहने वाला है, आसान रहने वाला है। लेकिन मई के दूसरे सप्ताह के लगभग मध्य में शनि की चाल बदल जाएगी। वक्री शनि के प्रभाव से जो विवाहित जातक संतान प्राप्ति की कामना कर रहे थे, उन्हें ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है। इनके दाम्पत्य सुख को भी इस समय शनि की तीसरी दृष्टि प्रभावित कर सकती है। आपके पार्टनर की हेल्थ को लेकर आप परेशान रह सकते हैं। शनि के साथ ही गुरु का वक्री होना भी आपको इस समय सावधान रहने के संकेत देता है। सितंबर तक हालातों में उतार चढ़ाव होने के आसार हैं। सितंबर में गुरु और शनि के मार्गी होने के बाद हालात बेहतर होने लगेंगे।
साल के अंत के नज़दीक आते आते लगभग नवंबर के महीने के बीच में गुरु फिर से पंचम भाव में शनि के साथ आ जाएंगे, जिससे आपकी रोमांटिक लाइफ फिर से पटरी पर लौट आएगी। कुल मिलाकर कन्या राशि वालों के लिए साल 2020 रोमांटिक रहेगा, काफ़ी अच्छा रहेगा। आप भी अपनी राशि के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।